तो आज श्रीमद् भागवत की इस कक्षा में श्री नरोत्तम दास गोस्वामी जी, Sri Narottam Das Thakur, उनका आविर्भाव दिन है, तो इसलिए हम उनके बारे में कुछ सुनेंगे। कई बार भक्तों ने इन लीलाओं का आस्वादन किया होगा, पर जितने बार करेंगे उतना ही हम आस्वादन करते, क्योंकि भक्ति की लीला ही हमारे लिए इंस्पिरेशन है। जिस प्रकार एक कोई क्रिकेटर है या फिर कोई सेलिब्रिटी बनना चाहता है तो अपने अपने फील्ड में जो सबसे एक्सपर्टाइज है उसकी वो बायोग्राफी पढ़ना पसंद करता है, या उसके जीवनी सुनना पसंद करता है, या वो अपने जीवन में क्या करता है, इससे उनको इंस्पिरेशन मिलता है। उसी प्रकार भक्तों के लिए जिस प्रकार भगवत गीता में भगवान कृष्ण को अर्जुन पूछते हैं, स्थितप्रज्ञस्य का भाषा स्थितधीम किम प्रभाषित किम आसीत व्रजेत किम, कि जो शुद्ध भक्त है, स्थितप्रज्ञ व्यक्ति है, उसका कैसा उठना है, कैसा बैठना है, कैसा बोलते हैं, कैसे कर्म करते हैं, उनके मन का चलन कैसा है। तो जब भक्त की बात आती है, भक्त को ये सुनना पसंद है, तो अर्जुन पूछ रहे हैं, कैर्लिंगे स्त्रीन गुणानेतान अतीतो भवति प्रभो किम आचार कथम चैताम त्रिन गुणान अति वर्तते। तो तीन गुणों के अतीत व्यक्ति हैं, जो शुद्ध भक्त है, शुद्ध भक्ति का स्तर है, उसका आचरण कैसा है, उसका चाल चलन कैसा है, उसका व्यवहार कैसा है। सिर्फ थियरी के लिए तीन गुणातीत बोलना नहीं, पर प्रैक्टिकल में जीवन कैसे जीता है, ये जानना, जानने के लिए अर्जुन प्रश्न करते हैं। तो इसी प्रकार भक्तों का, भक्तों के लिए इंस्पिरेशन अगर है तो भगवान के शुद्ध भक्तों की जीवनी, कि कैसे वह शुद्ध भक्त बने, शुद्ध, शुद्ध भक्ति इस संसार, इस शुद्ध भक्त जब संसार में आते हैं वो कैसे अपने जीवन व्यापन करते हैं। उसी प्रकार श्रील नरोत्तम दास ठाकुर जी, उनके हम लीलाओं के बारे में कुछ सुनेंगे और उनका जो भगवत धाम में जो उनका अस्तित्व है वो कहा जाता है कि चंपक मंजरी, चंपक लता मंजरी नाम से उन्हें पहचाना जाता है धाम में। और स्वयं भगवान महाप्रभु श्री चैतन्य महाप्रभु जब वृंदावन जाने के लिए वृंदावन जा रहे थे, तभी अचानक कीर्तन करते करते वह नरोत्तम दास ठाकुर जी का नाम लेते हैं। तो जोर से कहते हैं नरोत्तम नरोत्तम, बोलिए। तो भागवत में विदुर जी बताते कि नरो, नरोत्तम का मतलब क्या है कि नरों में जो उत्तम, जो भौतिक संसार में जरा भी रुचि नहीं रखता है, सदैव उसका कार्य जो है आध्यात्मिक स्तर पे होता है, भगवान के लिए, भगवान के तुष्ट करने के लिए होता है, उस व्यक्ति को नरोत्तम कहते हैं। उसके विपरीत क्या शब्द है? नराधम। भगवान गीता में, भगवत गीता में भगवान बोल रहे हैं, हा? किसे नराधम कहते हैं? न मे दुष्कृतिनो मूढ़ा प्रपद्यन्ते नराधमा। जो भगवान के शरणागत नहीं है उस व्यक्ति को क्या कहते हैं? जरासंध भगवान को बोल दिए थे तुम नराधम हो। तो वहां पे वहां तो व्याख्या ये देते कि भगवान को नराधम इसलिए बोल रहे क्योंकि भगवान के सामने सभी अधम है, इसलिए भगवान। तो अलग अलग स्तर पे व्याख्या होती है। तो यहाँ पे नरोत्तम माने सभी नरों में उत्तम, सबसे उत्तम व्यक्ति कौन है? जो भगवान कृष्ण के शरणागत है, उनके लिए अपना पूरा जीवन देता है, तन मन धन से सेवा करता है, वो उत्तम है। तो उनकी जीवनी, तो उस समय पे महाप्रभु नरोत्तम करके पुकार रहे हैं। सभी कीर्तन में जो भक्त हैं वो आस आसपास देख रहे हैं किसका नाम नरोत्तम है, इतना कौन स्पेशल है कि स्वयं कीर्तन को रोक के उस भक्त का नाम ले रहे हैं। तो कोई तो स्पेशल होगा, क्योंकि कीर्तन तो सबसे इंपॉर्टेंट है, कीर्तन को रोक के कुछ नाम ले रहे मतलब उससे भी कुछ स्पेशल हो गया। हाँ। तो सब लोग आपस आसपास में देख रहे, कोई इधर उधर देख रहा है, कोई कौन है, कौन नरोत्तम कौन है। तो महाप्रभु को पूछ लिया कि आप किसका नाम ले रहे हैं, कहाँ पे है नरोत्तम? तो महाप्रभु कहते हैं अभी तक आया नहीं है। वेदा हम समितितानि वर्तमानि च भविष्याणि च भूतानि। मैं भविष्य, महाप्रभु जानते हैं ना भविष्य, तो भविष्य में आने वाले हैं। तो ऐसे भक्त जो भविष्य में आने वाले उससे उनका नाम लिया जा रहा है। और पद्मा नदी के तट पर महाप्रभु है, जैसे ही पद्मा नदी में प्रवेश करते हैं लहरें उठने लगती हैं, तूफान आता है, लहरें उछलने लगती हैं कि स्वयं पद्मावती देवी अपने आप को भाग्यशाली समझती है, स्वयं भगवान मेरे पास आ गए हैं, प्रवेश किए हैं नदी में। तो उस समय पे महाप्रभु पद्मावती को कहते हैं, पद्मावती, जो मेरा सबसे उत्तम धन है, जो प्रेम धन है, कृष्ण प्रेम धन है, वो मैं तुम्हारे पास डिपॉजिट कर रहा हूं, तुमको दे रहा हूं। तो ये तभी देना है, उसी को ही देना है जिसका नाम है, क्या नाम है? नरोत्तम नाम है।
हो सकता है कि एक व्यक्ति, एक नाम के कई लोग हो सकते हैं। तो पद्मावती को कंफ्यूजन हुआ कि पद्मावती देवी कहने लगी कि अरे अगर पहचानेंगे कैसे हम, कौन नरोत्तम है कैसे पहचानेंगे, वो तो बता के थोड़ी आएगा नदी में कि मेरा नाम नरोत्तम है प्रवेश कर रहा हूं, या फिर कई लोगों का नाम हो सकता है नरोत्तम, किसको देना है। तो महाप्रभु कहते हैं जिस प्रकार मैंने मैं प्रवेश कर रहा हूं तो नदी में इतना उछाल आ गया है, तूफान आ गया है, लहरें इतनी उछल रही है, उसी प्रकार जब वह भक्त प्रवेश करेंगे तभी भी वैसी ही अनुभूति तुम्हें होगी, तभी भी ऐसे ही उछाल, लहरें उछलने लगेंगी, तूफान आएगा, तो तभी समझ जाना कि वही वह पात्र है जिसको तुमको ये कृष्ण प्रेम धन देना है। तो ऐसा ही कुछ वर्षों के बाद होता है। तो वही नरोत्तम दास ठाकुर जिनके पिताश्री का नाम है कृष्णानंदी और माता का नाम है नारायणी देवी। कृष्णानंदी राजा थे इस समय पे, खेतुरी जो गांव है, कोतेरू राज्य है, खेतुरी राज के राजा थे। और उनके पुत्र पहले कोई संतान नहीं थी, तभी प्रार्थना अर्पित करते थे भगवान को। प्रार्थना करते करते स्वयं उनकी माता को स्वप्न आदेश होता है और उनके पिता को आकाशवाणी होती है कि उनके पास जन्म लेंगे, वो एक शुद्ध वैष्णव जन्म लेंगे और उनका नाम क्या होगा, मतलब नामकरण आपको करने की कोई जरूरत, पहले ही नाम दिया हुआ है। तो साक्षात्कार इतना उनको अनुभव होता है। फिर जब जन्म लेते हैं, कृष्ण वर्ण के होते हैं, सावले होते हैं, बहुत ही सुंदर उनका गठन है शरीर का। और जैसे ही जन्म लेने के बाद फिर नामांकर नामांकरण होता है, जब नेमिंग सेरेमनी की जब बात आती है, एस्ट्रोलॉजर को बुलाया जाता है, तो ज्योतिष कहता है कि देखिए उनके नाम में तीन अक्षर तो होने ही चाहिए, न, र और त। तो अर्थात फिर नाम क्या हो गया, नरोत्तम हो गया। फिर कुछ दिन के बाद जब अन्नप्राशन की सेरेमनी जब आती है, अन्न खिलाना है, कितना प्रयास करने के बावजूद भी खीर नहीं खा रहे हैं। नारायणी माता प्रयास कर रही है उसको खिलाने की, खीर खा रहे नहीं है। तो उस समय पे एक वैष्णव साधु आते हैं, तभी वो सुझाव देते हैं कि एक काम करिए, आप भोग लगा के प्रयास कीजिए। फिर भोग लगा के प्रयास कीजिए, तो फिर वो भोग लगाते हैं भगवान कृष्ण को, और भोग लगाने के बाद फिर खिलाते, फिर वो खाते हैं। श्री नरोत्तम दास ठाकुर की। तो बाल्यपन से ही कि भगवान को भोग लगाए बिना खाना खाना नहीं है, ये सिद्धांत प्रकट कर रहे हैं।
विषय अन्न खाइला मलिन हय मन, विषय अन्न खाइला मलिन हय मन, मलिन हय मन तहान कृष्णेर स्मरण, मलिन हय मन तहान कृष्णेर स्मरण। विषैर अन्न खाइला राजस निमंत्रण, विषैर अन्न खाइला राजस निमंत्रण, दाता भोक्ता दुहार मलिन हय मन, दाता भोक्ता दोहार मलिन हय मन। महाप्रभु का ये सिद्धांत चैतन्य भागवत में ये श्लोक आता है जिसमें कहते हैं कि विषयी जो व्यक्ति है, कर्मी व्यक्ति हैं, जो भगवान का भक्ति नहीं करते हैं, उनके बनाया हुआ जो अनाज है, जो भोजन है, उसको जो भी स्वीकारता है उसका मन कैसे हो जाता है? मलिन हो जाता है। अब मलिन तो आपको थोड़ी दिखेगा कि मन मलिन है, मन में क्या आ जाएगा? काम, क्रोध, लोभ, मोह, जब अनर्थ जो है वो ज्यादा प्रबल हो जाएंगे। तो मलिन, जब मन मलिन होता है तो उसका प्रभाव कहाँ पे होगा पहले? कि हमारी चेतना जो है भगवान के चरणों में नहीं लग सकती। न है कृष्ण रे कृष्ण रे स्मरण, कृष्ण को स्मरण करने में बाधा क्यों आती है? क्योंकि मन कैसा है? मलिन है। तो सबसे इंपॉर्टेंट होता है अन्न पर, हाँ, हमारी जिह्वा पर कंट्रोल रखना। तो विषयी अन्न खाई ले, राजस निमंत्रण, रजस गुण को हम निमंत्रण देते हैं। इतना ही नहीं, जो खाने वाला नहीं बल्कि जो बनाने वाला भी है, दाता भो, जो देने वाला, जो खाने वाला, दोनों दोनों का मन मलिन हो सकता है। तो इसलिए खास करके आप देखेंगे अन्य संप्रदाय में भी, मध्वाचार्य संप्रदाय में तो इतने स्ट्रिक्ट हैं कि स्वयं बनाएंगे तो खाएंगे, दूसरों के हाथ के खाना। इसलिए मराठी में बहुत फेमस है स्वयं पाकम, स्वयं पाक, खुद बना के खाना। यहाँ तक कोई बाहर है, आजकल कलयुग में उल्टा है। पहले कैसे होते थे कि घर में भोजन करते थे, शौच बाहर जाते थे। आज उल्टा हो गया, बाहर भोजन करना है और शौच घर में। तो, तो ये भोजन जो है वो घर में, यहाँ पर या फिर हम जब मंदिर में तो मंदिर में भगवान के भक्तों के हाथ से इसलिए मलिन मन नहीं होना है, भगवान कृष्ण का स्मरण करना। तो ये सिद्धांत प्रकट किए कौन? नरोत्तम दास ठाकुर, अपने बालपन से ही। तो जब वो 11 साल, कहा जाता है कि वो जब 11 साल के थे और उस समय पे क्या किया, अभी ज्योतिष को भी बुलाते हैं कि उस समय पे एक कल्चर था कि जैसे बच्चा जन्म लेता है फिर कुछ महीने के बाद उसकी कुंडली देखी जाती है, फिर आगे क्या करेगा, माता पिता को बहुत उत्सुकता होती है। तो उस समय पे वो जो ज्योतिष था उसने क्या किया, उसने कहा कि देखिए जरा संभाल के, हाँ, उसको साधु संतों से जरा संभाल के रखना, और पास में जो नदी है ना, क्या नाम उसका, पद्मावती, वो पद्मावती के पास भेजना नहीं, खतरा हो सकता है, ये पूरा उसका जीवन बदल जाएगा अगर ये नदी के संपर्क में आ गया तो। तो उसी समय से, क्योंकि राजघराना है, उसी समय पे कई सेवक लगा दिए देखने के लिए कि नरोत्तम दास अपने मन से कहा जाए नहीं घर के बाहर, जिस प्रकार रघुनाथ दास गोस्वामी के लिए हाँ, बंदी बनाए थे वैसे ही उसी उसी हिसाब से। और फिर नदी नदी के पास नहीं जाने के लिए बड़ा बांध, बड़ा बॉर्डर बना दिया, फेंसिंग कर दिया, ये जाना नहीं चाहिए। तो ऐसे में जीवन चल रहा था, पर बालपन से ही, जैसे कर्मी लोगों का जो बालपन कैसे होता है, बालस्तावत क्रीड़ासक्त, तरुणीस्तावत तरुणस्तावत तरुणी आसक्त, वृद्धास्तावत चिंताग्रस्त, परब्रह्मणि कोपी न सकता। भाई टाइम किधर है सोलह माला करने के लिए, गीता पढ़ने के लिए? बालपन तो गया खेल कूदने में। अब किसी को बच्चे को आप पढ़ेंगे श्लोक पढ़ो गीता का या फिर सुनो कुछ कृष्ण बुक की लीला, वो बोलेंगे ये तो समय थोड़ी है, अभी तो खेलने कूदने का समय है उसका। और थोड़ा तरुण होने के बाद उसको बोलेंगे तुम गीता पढ़ लो, बोले ये थोड़ी, ये तो अभी लाइफ एंजॉय करना है, हाँ, तरुणी आ सकता। और थोड़ा और बड़े होने के बाद, वृद्ध होने के बाद उनका पूरा चिंता लगा रहता है, हाँ, घर की चिंता रहती है, बेटे की चिंता रहती है, पोते की चिंता रहती है, यहाँ तक कि पॉलिटिक्स की भी चिंता होती है, क्रिकेट की भी चिंता होती है। साथ साथ में अगर समझ बच गया, समय अगर बच भी गया तो कोई बिल्डिंग का सेक्रेटरी बन के वो पूरा बिल्डिंग का चिंता ले उठा लेता है। नहीं, अब है ऐसा, क्योंकि एंगेजमेंट चाहिए और भगवान के पास किसको समय नहीं है, देना नहीं है। पर शुद्ध भक्त के जीवन में आप देखते हैं, अथवा योगिनामेव कुले भवति धीमताम एतद् भी दुर्लभतरम लोके जन्म यदृशम। ऐसा जन्म दुर्लभ होता है कि शुद्ध वैष्णव आचार्य के घर में जन्म मिलना और बालपन से ही वह भक्ति के कार्य में लग जाना। जैसे श्रील प्रभुपाद जी बाल बालावस्था में ही, जब बालपन में थे तभी वो जगन्नाथ रथ यात्रा के खेल खेल में कर लेते थे। हाँ? तो नरोत्तम दास ठाकुर का ऐसा स्वभाव था कि खेलना कूदना नहीं है। कोई बोला खेलने के लिए चलो, नहीं नहीं नहीं। उनके यहाँ पे राज्य में कई साधु आते थे, हरि कथा करते थे, महाप्रभु की भी कथाएं करते थे और उसके सुनने में बहुत उनकी लालसा होती थी, तो कई घंटों घंटों सुनने बैठ जाते थे।
और सुनते सुनते इतने मग्न, हरदम वही सोचते, नहीं नहीं इस भक्त ने ऐसा किया है तो मैं ऐसा ही करूंगा। तो एक दिन ही क्या हो गया, रघुनाथ दास गोस्वामी जी की कथा सुन ली। मैं कल सुन रहा था रघुनाथ दास, मतलब वही सुन सुन के तो बताएंगे हमको थोड़ी क्या पता है, तो सुन रहा था तो इसमें नीचे कमेंट किया एक ने, I will not allow my parents to watch this video. Raghunath Das Goswami ji की कथा सुनी कि कैसे रघुनाथ दास गोस्वामी महाप्रभु को मिलना चाहते थे और उनके परिवार वाले कितना सपोर्ट कर रहे थे उनको। सपोर्ट यानी मतलब पूरा सपोर्ट छीन लिए और फिर प्रयास किए उनका विवाह करने का, विवाह हो जाता है, इंद्र समान संपत्ति, लक्ष्मी से लक्ष्मी जैसी सुंदर पत्नी, तुलना की गई है महा चरित्र चरितामृत में। अब फिर भी रुचि नहीं है, माता पिता हैरान, बंदी बना दिए, सिक्योरिटी गार्ड्स रख दिए, संरक्षण के लिए नहीं कि घर के बाहर ना जाए इसलिए सिक्योरिटी गार्ड रख दिया। और कितना बार प्रयास किए भागने के लिए फिर भी सफल नहीं हो रहे थे, फिर नित्यानंद प्रभु की कृपा हो जाती है, फिर सफल हो जाते हैं। महाप्रभु भक्त गणेर वैराग्य प्रधान, वैराग्य की मूर्तिमान स्वरूप रघुनाथ दास गोस्वामी बन जाते हैं। पहले भिक्षा मांग के खाते हैं, पहले तो उनको महाप्रसाद स्वयं स्वरूप दामोदर गोस्वामी जी देते हैं, भगवान का महाप्रसाद लाके देते हैं। महाप्रभु कहे कहे ना कि देखो इसको ध्यान देना, और रघुनाथ दास गोस्वामी को भी कह देते कि तुम स्वरूप दामोदर गोस्वामी के अंडर में रहना। तभी से काउंसलिंग तभी से ही थी, तभी से सिस्टम था, ये कोई नया चीज नहीं। तो स्वरूप दामोदर गोस्वामी महाप्रसाद दे रहे थे दे रहे थे, अचानक क्या हो गया, रघुनाथ गोस्वामी नहीं नहीं अभी मुझे महाप्रसाद नहीं चाहिए, मैं भिक्षा मांग के खाऊंगा। मंदिर के बाहर भिक्षा मांग के खा रहे हैं। अब भिक्षा मांग के खा रहे, कई दिन तो चल रहा। महाप्रभु पूछ रहे स्वरूप दामोदर को क्या कर रहे स्वरूप दाम ये रघुनाथ दास गोस्वामी, तो बोलते भिक्षा मांग के खा रहे। महाप्रभु खुश हो गए, ये तो वैरागी का लक्षण है, भिक्षा मांग के खाना, मधुकरी करना। कुछ दिन के बाद फिर महाप्रभु जी क्या कर रहे रघुनाथ, बोलते भिक्षा मांग, भिक्षा मांगना बंद। बोले क्यों? बोलते वो ऐसे सोचते हैं कि ये तो वैश्या का प्रोफेशन है, प्रोस्टिट्यूट का प्रोफेशन है ये तो। जिस प्रकार एक प्रोस्टिट्यूट सोचती कि ये क्लाइंट आएगा, ये मुझे ज्यादा पैसा देगा, वो मुझे ज्यादा पैसा, वैसे ही जब कोई भिक्षा मांगने के लिए जब आसक्त हो जाता है, भगवान पे आसक्ति नहीं बल्कि भिक्षा पर आसक्त होता है, ये मुझे अच्छी भिक्षा देगा, ये कोई मुझे ज्यादा डोनेशन देगा, इस भावना से तो क्या करना है, भजन करने आए भाई, हम थोड़ी भिक्षा पे जीने के लिए आए हैं। तो भिक्षा मांगना छोड़ते हुए आखिर तक, आखिर में क्या करते हैं कि जो पुरी में जो प्रसाद है, कई दिन का जो प्रसाद है, वो जो गैये भी नहीं खाते हैं उसको धोकर वो खा रहे हैं, और स्वयं महाप्रभु उनके हाथ से छीन कर वो खा लेते हैं। तो ये जब लीलाएं सुनते हैं, कौन कौन सुनते हैं? नरोत्तम दास का बंदा एकदम निर्धार बनता है। छोटे हैं, ज्यादा बड़े नहीं हैं, दस ग्यारह साल की उम्र रहेगी। तो माता पिता जो है उनको ऐश्वर्य प्रदान कर रहे हैं, देखिए तुम अच्छे वस्त्र पहनो, अच्छा व्यंजन खाओ। बोले नहीं नहीं नहीं, रघुनाथ दास गोस्वामी ने तो नहीं खाया था ना, वो तो अच्छे कपड़े नहीं पहने थे ना। हैरान हो गए। बोले तो टेंशन आ जाता है ना, माता पिता को सबसे बड़ा टेंशन यही आता है कि अच्छा भक्ति करो पर ज्यादा, इतनी ज्यादा भी मत करो, थोड़ा बैलेंस रखो। बहुत टेंशन आ गया। और तो फिर वही हथकंडा कि अभी क्या करना है इसका, बस विवाह करेंगे तो हल जोतता है कैसे नहीं, बैल <laughs> कंट्रोल में रहता है, वैसे वो कंट्रोल में रहेगा, कोई प्रॉब्लम। जैसे रघुनाथ दास के जी के माता पिता सोचे सेम वैसे ही विवाह की तैयारी करने लगे। अभी इनको टेंशन आ गया, किसको? नरोत्तम दास को भी टेंशन आ गया, अरे अभी ये तो उल्टा ही कुछ हो रहा है अभी इधर तो। हाँ। उसी समय पे सपना आदेश होता है, स्वयं कौन आते हैं? नित्यानंद प्रभु उनके स्वप्न में आते हैं। नित्यानंद प्रभु स्वयं सपने में आते हैं, क्योंकि चैतन्य महाप्रभु की लीला सुनी है, स्वयं उनके बारे में मनन कर रहे हैं। अरे जिसका मनन करेंगे, जिसका श्रवण ज्यादा करेंगे, मनन करेंगे, उसके बारे में तो स्मरण आएगा। श्रवणम कीर्तनम विष्णु स्मरणम। ज्यादा जिसका श्रवण होता है, ज्यादा जिसका कीर्तन होता है। इसे प्रभुपाद जी कहते हैं कि जिह्वा पर पहले कंट्रोल, ज्यादा भगवान के बारे में बोलना है, कृष्ण प्रसाद खाना है। ये करने से हमारी भक्ति की जो जो विधि है वो बहुत सरल हो जाती है। भक्ति तो वैसे सरल है, ये मन जो है उसको जटिल बना देता है। तो नरोत्तम दास छोटे, इतने छोटे आयु में इस स्वप्न गीता स्वप्न में नरोत्तम नित्यानंद प्रभु कहते देखिए मैं तुमको निर्देश देता हूं कि तुम जाओ और पद्मावती में पहले स्नान करके आओ। कई बार तुमने स्नान किया पर ये कुछ अनोखा होगा। तो नहीं, माता पिता मना करते हैं, बोलते खतरा है जान के लिए। बोलते नहीं नहीं कुछ नहीं खतरा है, मैं तुमको गारंटी देता हूं ना। तो नित्यानंद प्रभु के आदेश से नरोत्तम दास ठाकुर जी का क्या करते हैं, पद्मावती में बिना बताए, रात्रि में, रात्रि में जब सभी सोए हुए हैं, रात्रि प्रातः हो सकती है उस समय पे सब सोए हैं, निद्रा अवस्था में है, और जो बांध भी बना दिया था ना वो भी खुला हुआ है महाप्रभु की कृपा से। जैसे ही पद्मावती में प्रवेश करते हैं वही उछ, उछाल लहरों में आने लगता है, तूफान आने लगता है, और उसमें स्वयं पद्मावती देवी प्रकट होती है। बोलते पूछते हैं कौन है, बोलते मैं पद्मावती देवी हूँ, पर्सोनिफाइड, रिवर पर्सोनिफाइड।
और हाथ में सुनहरे रंग का पुष्प भी है, कमल भी है, और कमल उनके पास, उनके करीब लेके आती है वो, और अचानक वो कमल का ट्रांसफॉर्मेशन होता है महाप्रभु। ये सुना है मैंने, कमल का जो ट्रांसफॉर्मेशन है महाप्रभु, महाप्रभु मानो प्रवेश कर लिए उनमें। कृष्ण प्रेम के मूर्तिमान स्वरूप है राधा कृष्ण के। श्री श्री राधा रास बिहारी भगवान की, श्री सीताराम लक्ष्मण भक्त हनुमान की, श्री श्री गौर निताय भगवान की, श्री प्रभुपाद की। तो नदी में स्नान करने के लिए गए, प्राप्त क्या हो गया उनको? कृष्ण प्रेम। क्या प्राप्त हुआ? कृष्ण प्रेम प्राप्त हुआ। और वैसे तो उनका रंग कैसे था? कृष्ण वर्ण के थे, और जैसे ही नदी से बाहर निकले वो सुनहरे रंग के हो गए। जैसे महाप्रभु ने जब जगाई मदाई को पास में किया, आलिंगन दिया, तभी वो क्या रंग के हो गए? कृष्ण वर्ण के हो गए। और यहाँ पे उल्टा हो गया, हा? महाप्रभु के प्रेम को, कृष्ण प्रेम को जब आत्मसात कर लिया नरोत्तम दास ठाकुर जी, जो कृष्ण वर्णम के थे वो क्या हो गए? सुनहरे रंग के हो गए और इतने तेजस्वी हो गए। और जब वो फिर से अपने घर लौटे, कोई पहचानने के लिए तैयार नहीं, ये तो हमारा बच्चा नहीं लग रहा है, ये कौन है? अरे तुम्हारा बेटा तो हो नरोत्तम। बोले क्या हो गया? अरे पद्मावती में स्नान करने का प्रभाव। <laughs> तो उस दिन के बाद पूरा काया पलट, पूरा चेंज हो गए और पूरी तरह वो कृष्ण भावनामृत में इतने डूब गए कि हर समय क्या कह रहे हैं वो? श्री कृष्ण चैतन्य, श्री कृष्ण चैतन्य। बोलिए श्री कृष्ण चैतन्य, श्री कृष्ण। महाप्रभु तो कृष्ण कृष्ण कहते थे, वो क्या कहने लगे? श्री कृष्ण चैतन्य। जिसको बोले, अभी सभी को टेंशन है कि हो क्या गया इसको, ये बंद नहीं हो रहा है श्री कृष्ण चैतन्य श्री कृष्ण चैतन्य बोलने के लिए। तंत्रिक तंत्रिक बुलाते हैं, आयुर्वेदाचार्य को भी बुला लेते हैं, और जो भी उनको स्पर्श कर रहा है वो भी वही बोल रहा है। क्या बोल रहा है? श्री कृष्ण चैतन्य, श्री कृष्ण चैतन्य, श्री कृष्ण चैतन्य। कितना अच्छा होता ना आज भी ऐसा होता तो प्रीचिंग करने में डिफिकल्टी नहीं, बस हाथ लगाओ भक्त बन गया। तो श्री कृष्ण चैतन्य करते, जो भी उनको स्पर्श कर रहा है वो वही हो रहा है। कितने तंत्रिक लोग आए, सभी लोग भक्त बनते जा रहे हैं। तो नहीं नहीं ये तो अभी कुछ हाँ, प्रभाव हो गया उसको, महाप्रभु कृपा मिल गई। फिर कई दिन के बाद, कुछ दिन के बाद फिर वो अपने माता को भी समझाते हैं। और उस समय पे एक मुगल राजा को भी पता चलता है वहां के कि देखो ऐसा ऐसा कोई लड़का है, कोई बालक है, उसको उसका रंग बदल गया, पद्मावती में स्नान कर सुनहरे रंग के हो गया, और फिर वो हर बार भगवान चैतन्य महाप्रभु का नाम लेते जा रहा है। तो फिर मुगल ने बोला कि मुझे मिलना है, मुगल राजा ने बोला उसको लेके आओ।
अभी जो उनके पिता थे कृष्णानंदी, अभी वो सोचे कि अरे इसको भेजेंगे नहीं तो वो ये आक्रमण कर देगा, तो सैनिक के साथ भेजेंगे हम। अभी उस समय पे सैनिक के साथ भेजते हैं, उस समय में वो नरोत्तम दास ठाकुर भाग जाते हैं, मौका देख के <laughs> भाग जाते हैं, अवसर देख, और ऐसे भाग जाते हैं, भाग जाते भाग जाते थक जाते हैं, सो जाते हैं वहां पे, थक थक के सो जाते हैं। तो सैनिक लोग वहां पे आते हैं, उठ के देखता तो सैनिक लोग वहां पे रेडी, अरे तुम लोग आ गए इधर, बोले चलो अभी हमारी नौकरी जाएगी नहीं तो। तो उनको ऐसे ही काउंसलिंग कर देते हैं कि वो लोग मान लेते हैं कि अभी मुझे थोड़ा वृंदावन दर्शन करके आता हूँ, आप लोग चले जाओ, वहां से कुछ नहीं होगा, मैं स्वयं खत लिख दूंगा। और फिर सैनिक लोग वहां से निकल जाते हैं और फिर वो कहाँ पे प्रस्थान हो जाते हैं, वृंदावन। वहां पे ट्रेन नहीं, बस नहीं, कुछ नहीं, दौड़ दौड़ के चले जा रहे हैं, क्योंकि स्वप्न आदेश हुआ था। और जब पद्मावती नदी में प्रवेश भी किए थे स्वयं, हाँ, महाप्रभु ने उनको कहा था कि तुमको वृंदावन जाना है और तुमको जीव गोस्वामी इंस्टीट्यूट, मतलब इंस्टीट्यूट था वो, चल पर्सन बोलते हैं ना, चलते फिरते इंस्टीट्यूशन थे, क्योंकि कितने लोगों को उन्हें प्रशिक्षण किया था। तो जीव गोस्वामी जी से प्रशिक्षण लेना है, सीखना है, शास्त्र का अध्ययन करना है और दीक्षा लेनी है किनसे, श्री लोकनाथ दास गोस्वामी जी से। तो सुन लिया था, मन बना लिया था, तो निकल पड़े वृंदावन के लिए। कई दिनों तक ऐसे ही दौड़ रहे हैं। बीच में जब थक जाते हैं, जब सो जाते हैं, तभी उनको सपनों में आदेश, सपनों में भगवान के द्वारा आदेश होता है। और एक बार तो स्वयं भगवान उनको छाछ लेके आते पिला देते हैं, ऐसी भी लीला होती है। फिर ऐसा करते करते वो वृंदावन में पहुंच जाते हैं। और जब वृंदावन में पहुंच जाते हैं, सोचते हैं कि रूप गोस्वामी सनातन गोस्वामी से मिलेंगे, तो उस समय पे वो नहीं थे, तो किनसे से वो, वो जीव गोस्वामी गोस्वामी जी मिलते हैं। और जैसे ही जीव गोस्वामी जी से मिलते हैं, और जीव गोस्वामी को तो स्मरण था कि महाप्रभु ने पहले ही भविष्यवाणी की है कि नरोत्तम दास जैसे नरोत्तम नामक एक भक्त मेरा आएगा करके, और इसलिए उन्होंने वो स्वीकारते हैं और उनको शिक्षा, शास्त्र का अध्ययन, शास्त्र का शिक्षाएं उनको देते हैं। और फिर पूछते हैं रूप सनातन गोस्वामी कहाँ पे, तो जीव गोस्वामी के तो वो तो अभी नहीं है। और फिर लोकनाथ दास गोस्वामी के बारे में पूछते हैं, तभी उनसे वो मिलाते हैं। जब लोकनाथ दास गोस्वामी के पास जाते हैं तभी वो पहली दफा वो उनको ठुकरा देते हैं, बोलते हैं नहीं नहीं, मैं दीक्षा वैसे देता नहीं हूं और तुम तो एक राज्य परिवार के हो और मैं तुमको दीक्षा नहीं दे सकता, नहीं देंगे, आप किसी और से दीक्षा लीजिए, कई बड़े बड़े वैष्णव हैं, उनसे आप दीक्षा ले सकते हैं ना। तो जिस प्रकार भक्ति सिद्धांत ठाकुर जी को ये एक्सपीरियंस हुआ था, कितने बार वो अपने गुरु के पास गए थे, क्या नाम है उनके गुरु का, श्रील गौर किशोरदास बाबा जी के पास। वो भी यही कहते हैं कि देखिए यार, तुम इतने बड़े घराने के हो, इतने पंडित हो, इतने शास्त्र में निपुण हो, तुमको क्या आवश्यकता है मेरे जैसे यहाँ? तुम भक्ति अपने पिता से भी ले सकते हो, कोई और साधुओं से ले सकते हो, मेरे से क्यों? उसी प्रकार यहाँ पे भी लोचन लोकनाथ दास गोस्वामी जी कहते हैं कि देखिए मैं नहीं दूंगा, दीक्षा नहीं दूंगा। अभी हमारे जैसा कोई होता तो तो नहीं बोलेंगे दीक्षा, अरे बहुत सारे ऑप्शंस है, <laughs> ये नहीं तो ये ले लेंगे, उसमें क्या बड़ी बात है। पर नहीं नहीं, निर्धार देखिए, नहीं लेना है तो उनसे ही लेना है। फिर छुपके छुपके, क्योंकि बिना सेवा तद्विधि प्रणिपाते न परिप्रश्न सेवया उपदेश शांति ते ज्ञान ज्ञानिन तत्वदर्शिन। तत्वदर्शी तभी कृपा करते जब सेवा करते हैं। किसका मन नहीं है, उसका मन बनाना है तो सेवा करके बना सकते हैं। तो सेवा करने लगे। क्या सेवा करने करने लगे? जो जहां पे वो शौच करते थे, प्रातः जो शौच करने जाते थे, उससे पहले आके लोचन दास लोकनाथ दास गोस्वामी जब जहां पे शौच करते थे वहां पे नरोत्तम दास ठाकुर उसको उस जगह को साफ करने लगते थे। तो हर दिन कई दिनों तक ये चला। और फिर लोकनाथ दास गोस्वामी सोच रहे, मैं अरे जहां पे शौच करता हूं वहां पे इतना स्वच्छ कैसे है? हर दिन देख रहा हूं मैं स्वच्छ, कौन करता है? कोई ना कोई तो करता रहेगा। तो वो क्या करते, पेड़ के पीछे छिप के देखता है कौन कर रहा है। तो देखते थे कौन है, कौन सेवा कर रहा है, स्वयं नरोत्तम दास ठाकुर जी। इतने बड़े घराने के ये सेवा कर रहे हैं। तुरंत उनको बुलाते हैं और उनको दीक्षा देते हैं, उनकी दीक्षा के लिए राजी हो जाते हैं और स्वयं लोकनाथ दास गोस्वामी जी उनको दीक्षा देते हैं। और फिर कहते हैं कि देखो शिक्षा लेनी है तो तुमको सिर्फ जीव गोस्वामी जी से ही लेना है, तो जाओ बे। तो जीव गोस्वामी से वो कई दिनों तक वह शिक्षा लेते हैं, महाप्रभु की लीलाओं की चर्चा होती है, कई दिन रस रस आस्वादन होता है। उस समय पे साथ में उनके साथ और भी स्टूडेंट्स होते थे, और मुख्य तौर पे श्यामानंद पंडित और श्रीनिवास आचार्य, ये दोनों शुद्ध भक्त हैं और वो वो लोग भी उनके साथ शास्त्र का अध्ययन करते थे। एक समय पे ऐसा होता है कि श्यामानंद पंडित, आई थिंक श्यामानंद पंडित और नरोत्तम दास ठाकुर, ये लोग जब थे तब वो बांसुरी की आवाज़ सुन लेते हैं, वृंदावन में ही है, बांसुरी की आवाज़ सुन लेते हैं। अभी नरोत्तम दास ठाकुर जी कंफर्म कर रहे हैं। हाँ, और एक चीज़ है, नरोत्तम दास उनका दीक्षित, जब दास शब्द उनको तभी लगाया गया जब दीक्षा हो गई, और ठाकुर शब्द जीव गोस्वामी दिया उनको। तो पहले सिर्फ नरोत्तम थे, फिर वो नरोत्तम दास बन गए, फिर बाद में क्या हो गए, नरोत्तम दास ठाकुर। तो श्री नरोत्तम दास ठाकुर की, तो नरोत्तम दास ठाकुर जी एक बार बांसुरी की धुन सुनते हैं और बांसुरी की धुन सुनने के बाद वो कंफर्म करते हैं, किससे, श्यामानंद पंडित सर आपको सुनाई दे रहा है क्या?
बोले हाँ सुनाई दे रहा है। बोले क्या बांसुरी की धुन सुनाई दे रही है? हेलुसिनेशन तो नहीं है ना, लग सकता है किसी को, तो एक को हेलुसिनेशन होगा, दूसरे को थोड़ी होगा। बोलते हाँ मुझे भी सुनाई दे रही है। तो ऐसे कई उनको अनुभव होते थे और फिर ऐसे करते थे कई दिन तक वो शास्त्र अध्ययन करते थे, लीला और रस में आस्वादन करते थे। ये कुछ दिन के बाद स्वयं जी जीव गोस्वामी एक बार अनाउंसमेंट करते हैं और सभी शिष्यों को बुलाते हैं अपने और कहते हैं आज से हमारे जो ये तीन शिष्य हैं, श्यामानंद पंडित, श्रीनिवास आचार्य और नरोत्तम दास ठाकुर, ये सभी लोग प्रीचिंग करने के लिए जाएंगे। हरि बोल। सभी लोग हरि बोल बोलते, तीन छोड़ के। अरे ये तो हरिबल हो गया। क्योंकि गुरु का सानिध्य को त्याग करना, कंफर्ट जोन को छोड़ के कितना और जाना, और गुरु का संपर्क टूटना, शिक्षा गुरु नहीं मिलना, ना दीक्षा गुरु मिलना, अरे कहाँ पे जाएंगे हम? हाँ? एक बार रामानुज आचार्य भी ऐसे अनाउंसमेंट किए थे कि तिरुपति में कौन सेवा, उस समय पे ऐसा तो इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं था तिरुपति में अभी जैसा है। तो पूछे थे कौन, सभी शिष्यों को बोले कौन सेवा करेगा, उसमें से अनंत आचार्य ने हाथ उठाए थे, गृहस्थ थे, उन्होंने हाथ उठाए थे कि मैं करूंगा, बाकी लोग कोई तैयार नहीं थे। तो वैसे भी ये तैयार नहीं थे, अरे हम तो अभी अभी नए हैं, हम क्या प्रचार करेंगे। और कहेंगे देखिए प्रचार तो करना है, साथ में तुमको ग्रंथ भी लेके जाना है, जो जो जीव गोस्वामी गोस्वामी जो ग्रंथ लिखे हैं वो सभी ग्रंथों को लेके वितरण करना है। तो आदेश है, अभी मानना पड़ेगा। हृदय में पत्थर रखते हुए वो तीनों निकल पड़ते हैं और उनके साथ में ऑब्वियसली कोई वाहन, बस, संकीर्तन बस तो नहीं थी, वो बैलगाड़ी थी, और बैलगाड़ी में सभी जो शास्त्र थे, सब ग्रंथ थे, वो लोड किए थे और फिर वहां से वो निकल पड़ते। उस टाइम में बुक डिस्ट्रीब्यूशन स्टार्ट किया था उन्होंने। कुछ खत भी मिले बंगाली में, कुछ खत भी मिले हैं। नरोत्तम दास ठाकुर जी एक बार कहते, इस खत में कहते हैं कि कि ये बुक डिस्ट्रीब्यूशन बहुत स्लो पेस में हो रहा है। ये मैंने सुना था एक वक्त से कि बहुत कम होता है, जैसे आजकल अनाउंसमेंट होता है ना कि सौ महाबिग बुक, दो सौ महाबिग बुक, गीता मैराथन में आठ लाख महाबिग बुक्स। तो वैसे भी नहीं, उस टाइम पे एक बुक, दो बुक बहुत बड़ा होता था, क्योंकि उस टाइम पे पब्लिशिंग कुछ मशीन नहीं थी, कुछ प्रिंटिंग प्रेस नहीं था, लिख के ही कॉपी करना है, उसको ही वितरण करना है, फिर और एक कॉपी बनानी है, फिर वितरण करना है, इतना कष्ट था। आजकल लाखों बुक एक टाइम में बनते हैं। तो उस समय पे नरोत्तम दास ठाकुर ने लिखा था कि अरे आगे चल के कोई ऐसी यंत्र होगा ना कि कुछ बुक्स ज्यादा बनने के तभी कुछ हो सकता है। फिर उनका सपना पूरा किया भक्ति भक्ति स्वामी ठाकुर जी ने उस समय पे। तो ऐसे बुक वितरण करते करते तभी उस समय पे क्या, बैलगाड़ी में इतने शास्त्र लोड करके गए थे, एक जगह पे वो रेस्ट करने गए, वो पूरा गायब, कोई चोरी करके लेके गए।
कोई चोरी करके क्या, मुसलमान राजा एक चोरी करके, उसके कोई सेवक लोग चोरी करके लेके गए थे और श्यामानंद पंडित को ये पता चल गया। ऐसे श्यामानंद पंडित बोले आप लोग आगे जाओ, नरोत्तम दास ठाकुर और श्रीनिवास आचार्य बोले आप लोग आगे जाओ, मैं जो हूँ देख के आता हूँ, हाँ, उसको लेके आता हूँ सब सब ग्रंथों को। तो ये लोग आगे निकलते हैं और फिर श्यामानंद पंडित सफल भी होते हैं बाद में, वो लीला अलग है। फिर नरोत्तम दास ठाकुर खेतुरी में फिर से अपने प्रांत में प्रवेश करते हैं। जब नाव से जाते वक्त जो नावी रहता है उसको पूछते हैं कि कृष्णानंदी राजा कैसे हैं और उनकी रानी जो नारायणी वो, वो सब ठीक है। तो जानबूझकर थर्ड पर्सन करके पूछते हैं, उनके हालचाल पूछते हैं, बोलते हैं वैसे तो सब ठीक है पर अभी उनका मन नहीं लगता, जब से पुत्र गया है तब से बहुत विलाप करते हैं। हाँ, तो ये कहने लगते बहुत कठोर हृदय है ना उस पुत्र का। तो दो तीन बार पूछते बहुत कठोर हृदय है ना, बोलते हाँ बहुत कठोर हृदय तो हो सकता है क्योंकि इतने अच्छे माता पिता जो इतने शुद्ध भक्त है उनको छोड़ के कोई कैसे जा सकता है। तो नरोत्तम दास ठाकुर वो कठोर हृदय वाला नहीं हूं। तो जैसे ही ऐसे सुन लेते हैं कठोर हृदय, क्योंकि राजवेश में तो है नहीं, कॉपिन पहने हुए हैं, तिलक लगाए हुए हैं, वैष्णव तिलक लगाए हुए हैं, एकदम साधु वेश में है। तो वो नावी इतना खुश हो जाता है और पूरे गांव भर में प्रचार करने लगता है कि नरोत्तम आ गया, नरोत्तम आ गया करके उनके माता पिता तो पहुंच, ये मैसेज जो है पहुंच जाता है। फिर पहुंचने के बाद सभी लोग उनको मिलने के लिए आएंगे, माता पिता भी आते हैं। माता पिता सोचते हैं उसको आलिंगन कैसे दे, तो साधु वेश में दिख रहा है, इतना बड़ा साधु हो गया हमारा बेटा, नाम हो गया था उनका उस समय पे। और नरोत्तम दास देख रहे हैं कि माता पिता झिझक रहे अभी, अरे आलिंगन करे या नहीं करे, नहीं तो हमारा नरोत्तम है, हाँ, नरू करके बोलते बुलाते रहेंगे शायद से, तो हमारा नरू है। फिर बाद में सोचे नहीं तो बहुत बड़ा साधु हो गया अभी, अभी आलिंगन करे या नहीं करे। तो स्वयं उस समय में नरोत्तम दास गोस्वामी जो है, नरोत्तम दास ठाकुर जी हैं, वो दंडवत प्रणाम करते हैं अपने माता पिता को। वैष्णव है, शुद्ध वैष्णव है, दंडवत प्रणाम करते हैं और फिर उनको आलिंगन देते हैं, बहुत कस के आलिंगन देते हैं। और फिर उनको कहते हैं अभी तुम कहीं पे मत जाना, अभी कहाँ पे रहना, घर में रहना। नरोत्तम नहीं नहीं नहीं, मेरी गुरु का आदेश है प्रचार करना, मैं इसी प्रांत में रहूंगा पर घर में नहीं रहूंगा, आप मुझे मिलने आ सकते हैं पर। तो ऐसा करके के नरोत्तम दास ठाकुर जो है बहुत बढ़िया प्रचार करते हैं और कई ब्राह्मण लोग भी उनके शिष्य बन जाते हैं। और नरोत्तम दास ठाकुर है तो कायस्थ परिवार के, ब्राह्मण कुल के नहीं थे, और कई ब्राह्मणों के शिष्य मना, शिष्य बनाते हैं। वहां पे स्मार्त ब्राह्मण जो अपने आप को बहुत स्मार्ट समझते थे, वो लोग निंदा करने लग गए वेदवाद रत पार्थ नान्यत अस्तिवादी न, क्योंकि ऐसे वेदवादी जो ब्राह्मण है उनके लिए क्या है, स्वर्ग जाना, फिर से जन्म लेना, अच्छे कुल में जन्म लेना, यही उनका लक्ष्य होता है साधना करने का अथवा मंत्र जप करने का या यज्ञ आदि अनुष्ठान करने का। तो ऐसे ब्राह्मण लोग निंदा करते थे। एक समय पे क्या हो गया, एक ब्राह्मण के दो पुत्र, क्योंकि बलि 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 वगैरह दिया करते थे उस समय पे ब्राह्मण लोग भी। तो देखो एक दो बकरी को लेके जा रहे थे, वो बकरियों के लेके जा रहे थे। अभी नरोत्तम दास ठाकुर देख रहे हैं और उनके साथ भी कुछ शिष्य लोग भी थे उनके, और देख रहे तो देख रहे हैं, उनको बहुत बुरा लगता है, अरे ब्राह्मण परिवार से हैं और कर क्या रहे हैं लोग। तो अभी इनडायरेक्टली उनको प्रीचिंग कर रहे हैं, बोल रहे हैं कि देखो भगवत गीता में तो लिखा है कि जो अन्य देवता की उपासना करते हैं वो अल्प बुद्धि के हैं, अल्प अंतवत्तु फलम तेषां तद्भवत अल्पमेधसान देव देवान देव यजो यान्ति मद भक्ति यान्ति मामपि। जो अल्प बुद्धि के हैं, जो देवताओं से फल मांगते हैं, वैसे अनुष्ठान करते हैं। यो अपि अन्य देवता भक्ता यजंती माम उपासित, भले ही मेरी उपासना है पर वो अविधि पूर्वकम है, अविधि है। ऐसे करते करते देवताओं की जो उपासना करने वाले लोग हैं उनका खंडन करने के लिए लग जाते, चर्चा होती है। और ये दो लड़के लोग सुन लेते हैं तो रुक जाते हैं, वो यूटर्न ले लेते हैं, पूछते हैं उनको आप क्या बोल रहे थे? नहीं नहीं वैसे भी हम लोग चर्चा कर रहे थे, शास्त्र की चर्चा कर रहे थे, भगवत गीता में क्या नहीं, फिर से बोलिए आप क्या बोल रहे थे? बोले जो देवताओं की उपासना करते हैं, जो ये सब वेदवादी लोग जो हैं, सिर्फ वेदों के शास्त्रों के सिद्धांत को सिर्फ बलि देते हैं, प्राणियों को बलि देते हैं और सिर्फ अनुष्ठान करते हैं स्वर्ग जाने के लिए इत्यादि, ऐसे लोग अल्प बुद्धि के हैं, मूर्ख लोग हैं, ऐसे भगवान कृष्ण गीता में कहते हैं, मैं नहीं। तो बोलते बोलते बहुत गंभीर विषय है, ये तो हमें पता नहीं था। तो सुनने लग जाते हैं, उनके साथ समय बिता देते हैं। तो अभी किसका करना क्या है, बकरियों का क्या करना, बोले बेच दो, बेच के पैसा लेके मंदिर में दो। तो वैसे ही करते हैं वो। फिर जाके अपने घर में जाते हैं तो ब्राह्मण पूछते हैं, उनके पिता पूछते हैं कहाँ पे बकरियां कहाँ पे गई? बोले बेच दिया। बोले बेच दिया? बोले क्यों? बोले पैसा। बोले पैसा भी दे दिया साधुओं को। बोले अरे, बोले कौन बोला तुमको? बोले ऐसे ऐसे चर्चा बोल रहे थे, ऐसे ऐसे नहीं करना चाहिए, देवताओं की उपासना नहीं करते, ऐसा बलि वगैरह नहीं देना चाहिए, ये सब गलत है, हाँ शास्त्र ये सब नहीं करना। ऐसे भड़क जाते हैं वो, जो पिता तो इतना भड़क जाता है, सभी ब्राह्मणों को बुलाते हैं, जो स्मार्त ब्राह्मण जो होते हैं उनको चर्चा होती है, बोलते हैं ये जो नरोत्तम दास ठाकुर पूरे बिगाड़ देगा हमारे पूरे संस्कृति को। तो जाके राजा को कंप्लेंट कर देते हैं। तो राजा को कंप्लेंट करते हैं, सभी उनके मिनिस्टर्स भी होते हैं, उनके साथ चर्चा चलती है, बोलते हैं ये नरोत्तम दास से पूरा हम हमारे संस्कृति को बिगाड़ रहे हैं। अभी राजा कहते हैं तो क्या किया जाए? बोलते हैं हमको आपके दो कुछ हाँ, कुछ तर्क करने वाले शास्त्रार्थ लोग भी चाहिए, हम भी जाएंगे और उसको हरा देंगे।
तो उस समय पे एक कई ब्राह्मणों को पूछते हैं, बोले आप आएंगे, सब लोग मना करते हैं, नहीं नहीं क्या जरूरत है, वो अच्छे तो है नरोत्तम, मैंने तो बहुत उनका नाम सुना है। अरे वो रूप जीव गोस्वामी के शिष्य हैं, लोकनाथ दास गोस्वामी, जीव गोस्वामी से उन्होंने शास्त्रार्थ किया है, शास्त्र पढ़ा है उन्होंने, कौन तर्क करेगा उनसे। तो उसमें से एक ब्राह्मण होता है, वो थोड़ा सा हंसता है <laughs> तो उनके लिए तो इसमें कॉन्फिडेंस है, इसको लेके जाते हैं। हा? <laughs> अभी नाम भूल गया उनके, क्या नारायण, उनका भी ऐसे ही कुछ है, रूप नारायण चक्रवर्ती, रूप नारायण चक्रवर्ती उनका नाम। अभी ये रूप नारायण चक्रवर्ती को लेके जाते हैं, उनको भी कॉन्फिडेंस, ये इसमें शास्त्र बहुत पता है उसको, और सभी ब्राह्मण लोग भी जाते हैं। और जाते हैं तो उस समय पे अभी नरोत्तम दास ठाकुर बहुत ही विनम्र है, लक्षण है भागवत में, सिद्धांत भागवत में श्लोक आता है, महत्पादम नहीं नहीं महत महत् स्वयं द्वारम आहुर विमुक्तेस तमो द्वारम योषिता संगी संगम महांतस्ते समचित्ता प्रशांता विमन्यव्यः सुहृदः साधवो। ये लक्षण क्या है कोई शुद्ध भक्त का? महत जिसकी भगवान वैष्णव की सेवा करता तो करता ही है, सेवा तो उनका धर्म है, वैष्णव की सेवा करना। वैष्णव की सेवा करते हैं उनका चरित्र कैसे बन जाता है? शांत चित्त महत महत सेवा द्वार माहो तमो तमो द्वार योषिता संगी संगम महांतस्ते समचित्त, सदैव समाभा समभाव से सभी लोगों को देखना, प्रशांत शांत स्वभाव के हैं, कभी विचलित नहीं होते हैं, अपूर्यमाणम अचल प्रतिष्ठम, विमन्य सुहृद साधवे, सभी के लिए सुहृद है, सबको मदद के लिए तैयार, एवरीवन्स वेल विशर, ऐसे नहीं कि मेरे ग्रुप का है तो ही मदद, <laughs> सी सबके लिए। और विमन्य वह किसी से द्वेष नहीं, भले ही सामने वाला व्यक्ति द्वेष करे फिर भी उसके उसको मदद के लिए तत्पर, कभी क्रोध नहीं। हा? तो ऐसे व्यक्ति, ये स्वभाव नरोत्तम दास ठाकुर का बन चुका बना हुआ है उनका स्वभाव। और उनको पता था, उनके शिष्य को तो पता था ये तो तर्क करेंगे नहीं, ये तो बोलेंगे ठीक है क्या करना है, साइन करना है, मैं हार गया ले लो, ऐसे बोल देंगे। ये तो परंपरा, सेम परंपरा से तो आ रहे हैं, आए हैं, रूप गोस्वामी सनातन गोस्वामी जैसे कि ये भी यही तो करेंगे। तो उस समय पर शिष्य एक नाम बहुत ब्राह्मण घराने का एक शिष्य था, उसका नाम था नारायण चक्रवर्ती। तो नारायण चक्रवर्ती जो था, गंगा नारायण चक्रवर्ती, तो गंगा नारायण चक्रवर्ती सोच ले नहीं अभी भेष बदलते हैं, क्योंकि ये लोग जो आएंगे ना रास्ते में तो कुछ ना कुछ भोजन करेंगे, क्योंकि वो, वो लोग भी ब्राह्मण हैं, वो भी किधर खाएंगे नहीं बाहर, वो लोग खुद बनाएंगे तो उनको बर्तन तो लगेगा, तो ये बर्तन वाले बन जाते हैं। कौन? गंगा नारायण चक्रवर्ती। तो मिट्टी के बर्तन बेचने के लिए बैठ जाते हैं और एक शिष्य एक पान वाला बन जाता है। उसमें भी ब्राह्मण ब्राह्मण कुछ ब्राह्मण लोग पान खाते थे, तो एक पान वाला बन जाता है, एक बर्तन वाला, मिट्टी के बर्तन वाला बन जाता है। तो ये लोग जब आते हैं, ये सब ब्राह्मण का झुंड ये पूरा आता है तर्क करने के लिए, हराएंगे उनको।
नरोत्तम दास को हराएंगे करके ये मंशा लेकर आते हैं। और तभी जब जाते हैं तभी बर्तन खरीदने जाते हैं, अभी भोजन बनाना है, भोजन पकाना है, तो जैसे ही बर्तन खरीदने के लिए ब्राह्मणों के जो सेवक हैं वो लोग जाते हैं पहले, तो ये संस्कृत में बोलने लगता है। कौन? जो बर्तन बेचने वाला, जो गंगा नारायण चक्रवर्ती है, वो भेष बदल के पर बोल किसमें, कौन से भाषा में? संस्कृत में बोल रहा है। अभी इनको समझ में नहीं आया, ये सेवकों को समझ में नहीं आ रहा है, वो जाते फिर से ब्राह्मण के पास, बोलते ये संस्कृत में बोलते हैं वो लोग, बोले क्या बोल रहे हैं? अभी इनको भी अहंकार जागा, संस्कृत में बोलते हैं, हम हम जाते हैं फिर, हाँ? तो जाते हैं उनके पास, तो संस्कृत में बोलने लगते हैं, ये भी प्रत्युत्तर करते हैं, वो भी चलता है, कॉन्वर्सेशन बढ़ता है आगे, और बोलते बोलते तर्क हो जाता है वहां पे, फिर शास्त्रार्थ पर बात आ जाती है, और समय तक शास्त्रार्थ होने लगता है। पूरे शास्त्रार्थ करने सभी ब्राह्मण लोग वहां पे, एक नहीं दो नहीं, सब लोग आते हैं शास्त्रार्थ करने के लिए, वो ही एक से ही, गंगानारायण चक्रवर्ती से, और सबको निपटा देते हो एक साथ में, और सबको हरा देते हैं शास्त्रार्थ में। और ये सब पसीना पसीना हो जाते हैं, बोलते हैं ये तो ये हमको हरा दिया है, तो हाँ, कोई देख तो नहीं रहा है। <laughs> तर्क करने जाने वाले नरोत्तम दास ठाकुर के पास पता चल गया तो वो उधर से हंसना स्टार्ट करेंगे हमको, हाँ, कि तुम तो बर्तन वाले से हार गए। तो पूछ लिया वहां से, रूप नारायण चक्रवर्ती थे, वो पूछ लिए, और वो भी तर्क दिखा रहे, तर्क कर रहे, उनको तो पता था वो हारने वाले हैं, फिर भी वो ऐसे तर्क करे, वो भी हार गए। तो रूप नारायण बोले आप किनके शिष्य हो? तो बोले हम जो भी, आप कहाँ से सीखे हो? बोलते हमारे गुरु से सीखे। बोले आपके गुरु का नाम क्या है? तो क्या नाम बताया? नरोत्तम दास ठाकुर। और जैसे ही बोले सब लोग देखने लगे हक्का बक्का, अरे ये, अरे शिष्य हमको छोड़ा नहीं कहीं का, तो हम गुरु के पास क्या जाए अभी? तो बोलते यही से यूटर्न मार लेते हैं। <laughs> तो इनको पूछा, ये तुमको तो पता था ना, रूप नारायण चक्रवर्ती को पूछा तुमको तो पता था ना, उनका हिस्ट्री था, रूप गोस्वामी ने उनको हरा दिया था, सॉरी हाँ जीव गोस्वामी ने इनको हरा दिया था, और तुम क्यों आए फिर, तुम बताए क्यों नहीं हमको? बोलते हमें मजा लेना चाहता था, मैं देखना हिस्ट्री विल रिपीट, <laughs> इसलिए मैं हंस रहा था उधर। तो वो लेके जाते, फिर कुछ नहीं कर सकते ब्राह्मण लोग, कभी क्या करे, द्वेष कर, करके भी कुछ फायदा नहीं, ये तो इतना तर्क में कोई हरा नहीं सकता था। फिर ऐसे उनकी ख्याति बढ़ गई थी नरोत्तम दास ठाकुर जी की, उनके शिष्य ही इतने गुणवान थे। हाँ, शिष्य की, गुरु की पहचान उनके शिष्यों से होती है ना। जैसे पहले जो कोई संगीत सीखता था वो एक आलाप लेता था, उनसे गुरु की पहचान होती कि ये कौन से गुरु का है, चेला है। वैसे ही जब कोई शिष्य का स्वभाव के अनुसार, शिष्य के गुण के अनुसार, क्रियाओं के अनुसार गुरु की पहचान होती है, इसलिए शिष्य को बहुत सतर्क होना चाहिए। राजा राज, राजा राष्ट्रकृतम पापम पति पापम, नारी पतिव्रतम शिष्यस पापम गुरुस्तथा। राजा पाप लेता है नागरिकों का, पति को पाप लेना है तो पत्नी का। उसी प्रकार शिष्य का पाप किसको उठाना पड़ता है? गुरु का, गुरु को। इसलिए शिष्यों को बहुत सतर्क होना चाहिए, खास करके कोई जानबूझकर पाप नहीं, अपराध नहीं करने चाहिए। हाँ। तो नरोत्तम दास ठाकुर इतनी उनकी ख्याति बढ़ रही थी। फिर एक समय पे गौर पूर्णिमा का सोचते हैं कि हम बहुत बड़ा फेस्टिवल बनाएंगे, मीटिंग करते हैं वैष्णव के साथ और सोचते हैं कि श्रीनिवास आचार्य भी मदद करेंगे, पर श्रीनिवास आचार्य का अभी संपर्क नहीं हो पा रहा है। आ, फिर उनके शिष्य के संपर्क होता है जिनका नाम है रामचंद्र। रामचंद्र संग मांगे नरोत्तम दास। अभी कई लोगों को लग सकता है कि रामचंद्र कोई वरिष्ठ है कि नहीं, वरिष्ठ नहीं है। रामचंद्र पुरी जो है उनके ही गुरु भाई के शिष्य हैं, श्रीनिवास आचार्य के शिष्य हैं रामचंद्र। और रामचंद्र का संग कौन मांग रहा है? अभिलाष अभिलाष का कौन कर रहा है? नरोत्तम दास ठाकुर। मतलब अपने आप को इतना सीनियर नहीं मानते कभी। नरोत्तम दास ठाकुर तो वैसे तो सीनियर है, एक जूनियर का संग क्यों मांगेंगे? क्योंकि उनमें इतने अच्छे गुण थे, इतने अच्छे भक्त, शुद्ध भक्त थे कि वो सदैव उनके संग में रहना पसंद करते थे। तो रामचंद्रपुरी, रामचंद्र और नरोत्तम दास ठाकुर दोनों आयोजन करने के लगते हैं और उसमें मदद करते हैं स्वयं नरोत्तम दास ठाकुर के चाचा के लड़के जिनका नाम था संतोष, जो कि वह राज्य कर रहे थे उस समय पे खेतुरी का। और खेतुर में बड़ा सा गौर पूर्णिमा का फेस्टिवल आयोजन करना था और आयोजन करने के लिए उस समय पे बहुत बार पत्र लिखे गए, तो भी कई वैष्णवों को पत्र लिखे गए। पहले तो सोचे इतना बड़ा फेस्टिवल अरेंज कैसे करें। स्वप्न में आदेश हुआ, ये मेरी इच्छा है, महाप्रभु कहे ये फेस्टिवल होना चाहिए। और सभी अरेंजमेंट शुरू होता है गौर पूर्णिमा के लिए। पहले भी गौर पूर्णिमा कई बार फेस्टिवल सेलिब्रेट किया गया था, पर इतना बड़ा कभी नहीं, इतना ग्रैंड कभी नहीं। सभी प्रांतों से वैष्णवों को निमंत्रण दिया गया था, सबके लिए लेटर्स लिखाया जा रहा था। यहां तक जानवा माता को भी निमंत्रण दिया गया था। श्री जानव पाद पद्म करिया स्मरण, श्री जानव पाद पद्म करिया स्मरण, दीन कृष्ण दास कया नाम संकीर्तन, दीन कृष्ण दास कहे नाम संकीर्तन। जय राधे जय कृष्ण जय वृंदावन, श्री गोविंद गोपीनाथ मदन मोहना।
तो ये भी भजन Sri Narottam Das Thakur जी ने लिखा है, बहुत ही सुंदर ये भजन है। और इसमें श्री जानव पाद पद्म करिया स्मरण, उनके चरणों का स्मरण करते हैं। देखिए जानवा माता जो नित्यानंद प्रभु की पत्नी है और उनको स्मरण करते कि उस समय पे जब सभी गौड़े संप्रदाय जो आचार्य थे सभी उस समय पे महाप्रभु और उनके साथ जो संगीत है वो सभी चले जाने के बाद श्री जानवा पात्मा एकमेव आदर्श बन चुकी थी महाप्रभु की शिक्षा को आगे करने के लिए। तो एक तरह से वो शिक्षा गुरु थे और सभी वैष्णव के लिए वो आधार बन चुके थे और नरोत्तम दास ठाकुर के लिए बहुत बड़ा उन इंस्पिरेशन था। तो उस समय पे उनको भी बुलाया गया था और उनकी जब नाव आई सभी लोग उनको स्वागत करने के लिए आए थे और सभी सेवा में जब उस समय पे सेवा में थे स्वयं जानवा माता भी सेवा में लग गई थी। और उस समय इतना बड़ा आयोजन हुआ, इतना बड़ा पंडाल हुआ, इतने भारी भारी संख्या में लोग आए और बहुत भारी मात्रा में प्रसाद बना और सभी तैयारी हो रही थी। पर इसमें नरोत्तम दास ठाकुर जी की चिंता थी कि विग्रह के बारे में, जो विग्रह थे महाप्रभु के वो ठीक से नहीं बन रहे थे। तो कितने सारे जो मूर्तिकार को लोगों को बुलाया था उन्होंने विग्रह बताया पर संतुष्ट नहीं हो रहे थे। नहीं नहीं महाप्रभु इससे सुंदर है, ऐसे नहीं है, ऐसे लगे जिन्होंने देखा उनको पता है ना। तो संतुष्ट नहीं हो पा रहे थे। अरे तो सपने में आदेश होता है किनको? नरोत्तम दास ठाकुर को। स्वयं महाप्रभु कहते हैं देखिए तुमको सब विग्रह क्यों नहीं पसंद आ रहे हैं, क्योंकि मैं ही उनसे अच्छा नहीं बन रहा हूं, मैं जानबूझ उनको अच्छा नहीं बना के दे रहा हूं। कि मेरी इच्छा है कि विप्रदास नामक ब्राह्मण, विप्रदास नामक ब्राह्मण के पास जाओ और उसके गोडाउन में ना जो चावल की खान है ना उसके नीचे मैं छुपाऊं, उसको तुम बाहर निकालो। और फिर जब सपना का आदेश हो जाता है, आदेश होने के बाद स्वयं नरोत्तम दास ठाकुर आप अन्य लोगों के साथ, अन्य उनके शिष्यों के साथ जब चले जाते हैं और विप्रदास के जब विप्रदास के पास जाते हैं तो विप्रदास बोलते हैं मुझे ना आपके पास कोई गोडाउन है क्या, स्टोर हाउस है कोई? बोलते हाँ है, वहाँ पे चावल है बहुत। बोलते हाँ है। आ, आपको जाने की जरूरत नहीं, हम हम पहुंचा देंगे चावल को। अरे नहीं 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 मुझे नहीं चाहिए, चावल नहीं चाहिए, बोले मुझे वो गोडाउन में जाना है। बोले नहीं आपको नहीं जाने दे सकते। बोले क्यों, ये बहुत सारे सर पे वहां पे। बोले, नहीं नहीं फिर भी जाना है मुझे। ये कौन, उनको कौन अभी मना कर सकता है, स्वयं नरोत्तम दास ठाकुर जी को। फिर उनको जाने देते हैं। अभी जाने देते कोई शिष्य को नहीं अंदर लेते हैं, स्वयं जा चले जाते हैं अंदर। और सभी जगह से बोलते इतने सांप है, इतने सांप है वहां पे, हाँ? सांपों का नूडल्स जैसे, हाँ? <laughs> इतने सांप, तो इतने सांप थे बोलते हैं, वो सब सांप बाहर आ गए और सभी लोग साइड दिए उनको।
मार्ग दे दिए। और वो क्या किए, सब निकाल रहे, सभी लोग शिष्य लोग हाँ फटी से देख रहे हैं, अलग अलग हाँ, कोने से देख रहे हैं कि क्या कर रहे, क्या कर रहे, देख रहे। तो स्वयं ही नरोत्तम दास ठाकुर वो चावल को हटा के वो विग्रह को बाहर निकालते। जैसे ही विग्रह को बाहर निकाला, पकड़ लिए, और जब जा रहे थे सभी सांप ऐसे मार देते हुए साइड में सब लाइन में, जैसे कि कोई परेड में हाँ, कोई बड़ा व्यक्ति आ रहा है उसको सैल्यूट दे रहे हैं, हाँ, उसको प्रणाम कर रहे हैं, हाँ, तो वैसे वो चले थे, कोई सांप उनको क्षति नहीं पहुंचाता है। तो उस प्रकार महाप्रभु का विग्रह फिर वहां पे स्थापित होता है। और, और फिर स्थापित होने के बाद और बहुत बड़ा प्रोग्राम होता है, अभिषेक होता है, प्रसाद होता है और वह संपन्न होता है पूरा कार्यक्रम। और फिर समय की पाबंदी से अंतिम लीला उनकी बोलते हैं, अंतिम लीला में उसके नरोत्तम दास ठाकुर जी एक बार स्वयं सब भोजन वगैरह त्याग देते हैं और कई दिनों तक वो कुछ खाते हैं ना कुछ पीते हैं। तो मरने की जैसे अवस्था उनकी दिखने लगती लोगों को कि अरे अभी क्या वो शरीर छोड़ने वाले हैं क्या। और सभी उस समय पे जो ब्राह्मण है वो खुश हो जाते हैं, जो स्मार्त ब्राह्मण थे वो खुश हो जाते, देखा ब्राह्मणों को दीक्षा देने की वजह से क्या फल हो गया। हाँ, कई लोगों को लग गया कि अभी वो वो मर गए अभी, हाँ, ऐसे प्रतीत हो कि मर गए अभी। तो सब लोग सेलिब्रेट करने लगे, सभी ब्राह्मण लोग, अरे देखा क्या फल हो गया। सभी शिष्य लोग रोने लगे उनके, नरोत्तम दास ठाकुर जी के शिष्य लोग रोने लग गए कि देखिए वो ब्राह्मणों हमको क्या बोलते हैं। उस समय पे फिर से वह सचेत हो जाते हैं और फिर जैसे नॉर्मल व्यक्ति चलते हैं वैसे उठने फिरने लगते हैं और कई सालों तक वो जीते हैं। जो सभी स्मार्त ब्राह्मण के जो विचारों को खंडन करने के लिए वो ऐसी लीला करते हैं। और फिर एक दिन अचानक वो इच्छा करते हैं कि गंगा में जाने के लिए, और फिर उस समय पे अपने शिष्यों के साथ वो गंगा में जाते हैं। वहीं पे उनकी अंतिम लीला होती है। जब गंगा में प्रवेश करते हैं, उनके शरीर कहा, कहा जाता है कि उनके शरीर का रूपांतर दूध में हो जाता है और पूरी गंगा जो है वो क्षीर सागर के सम, समान प्रतीत होने लगती है और वैसे ही वो अंतर्धान हो जाते हैं। Sri Narottam Das Thakur महाशय की, श्रील प्रभुपाद की, Hare Krishna. Thank you so much. तो समय हो चुका है, किसको कुछ टिप्पणी देनी है तो दे सकते हैं। तत्व तो कुछ फिलोसफी ऐसे कुछ नहीं, तो किसको कुछ टिप्पणी देनी है, कुछ ऐड करना है तो बोल सकते हैं। Hare Krishna. श्रील प्रभुपाद की, Hare Krishna.